साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल टेक स्टडी पे। साथियों, BPSC TRE 3.0 के री एग्जाम का संभावित डेट आ गया है और आपकी परीक्षा जो है 27 जून से लेकर 30 जून के बीच में होने वाली है। साथियों, आप सभी के बहुत ही ज़्यादा कमेंट आ रहे थे कि सर एक वीडियो बनाइए जिसमें यह पता चल सके कि कितने छात्रों के ऊपर अब की बार कंपटीशन होने वाला है, यानी कि एक सीट के लिए कितने छात्र होने वाले हैं कंपटीशन के लिए। वन टू फाइव के लिए क्या होगा, सिक्स टू एट के लिए क्या होगा, नाइन टेंथ के लिए क्या होगा, इलेवन ट्वेल्व के लिए क्या होगा। तो आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी देने वाला हूं कि एक सीट के लिए कितने छात्र यहाँ पे फाइट करने वाले हैं और सबसे ज़्यादा जो बेनिफिट मिलने वाला है वह वन टू फाइव के छात्रों को मिलने वाला है। वह कैसे मिलने वाला है पूरी जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं, तो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप अभी तक इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा दें ताकि ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो मिलता रहे। चलिए शुरू करते हैं। साथियों, सबसे पहले हम जानते हैं कि जो आपकी बहाली होने वाली है वो कितनी सीटों पे होने वाली है। तो जैसा आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे कि आपकी जो बहाली होने वाली है वह सत्तासी हज़ार सात सौ चौहत्तर पदों पे होने वाली है। यानी कि टोटल आप देख सकते हैं कि वन टू फाइव के लिए देखेंगे तो रिक्तियों की संख्या जो है वह अट्ठाईस हज़ार छब्बीस, यानी कि वन टू फाइव में जो आपकी बहाली होगी वह अट्ठाईस हज़ार छब्बीस पदों पर होने वाली है। छः से आठवीं की बात करें तो उन्नीस हज़ार छः सौ पैंतालीस सीटों पर होने वाली है। वहीं नौवीं से दसवीं की बात करें तो सोलह हज़ार नौ सौ सत्तर पदों पर बहाली होने वाली है और ग्यारहवीं से बारहवीं की बात करें तो बाईस हज़ार तीन सौ तिहत्तर पदों पर बहाली होने वाली है। ये तो आप रिक्तियों की संख्या देख लिए। अब वन टू फाइव के लिए कितने आवेदन आए हैं, सिक्स टू एट के लिए कितने आए हैं, नाइन टेंथ के लिए कितने आए हैं, इलेवन ट्वेल्व के लिए कितना आया है, आइए इसको देखते हैं। फिर उसके बाद आपको एनालिसिस करेंगे करके बताएंगे कि फिर आपकी संख्या जो है कैसे कमेगी। अभी जो आपके सामने डाटा होगा उसमें भी संख्या घटेगी और वह संख्या कैसे घटेगी हम आपको आगे बताते हैं। साथियों, सबसे पहले बात करते हैं कि जो आपकी फॉर्म की संख्या है, यानी कि कुल कितने फॉर्म गिरे हैं, इसका आइडिया आपको पता होगा कि चार लाख तिरसठ हज़ार परीक्षार्थियों ने क्या किया था, आवेदन किया था। यह आपकी रजिस्ट्रेशन की संख्या थी कि चार लाख तिरसठ हज़ार परीक्षार्थियों ने क्या किया था, आवेदन किया था। इस पर आपको नहीं जाना है। टोटल फॉर्म जो आपके गिरे थे वह गिरे थे पाँच लाख इक्यासी हज़ार तीन सौ पाँच, यानी कि टोटल जो सतासी हज़ार पद है उसके लिए टोटल आपके पाँच लाख इक्यासी हज़ार फॉर्म गिरे थे। अब इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कई गुना है। हालांकि ऐसे आपका कंपटीशन नहीं पता चल पाएगा कि कितना है। हम सबसे पहले बात करते हैं वन टू फाइव का। वन टू फाइव में आपको पता है कि अट्ठाईस हज़ार अट्ठाईस हज़ार छब्बीस सीटें हैं। हम, हम अप्रॉक्स में मान के चलेंगे, जो आपकी सीटों की संख्या है अट्ठाईस हज़ार छब्बीस है तो हम इसको अट्ठाईस हज़ार ही मानेंगे, ठीक है। अट्ठाईस हज़ार हो गया। इसके लिए कितने छात्रों ने आवेदन किया है, तो जो फॉर्म फिलअप किया है वह एक लाख साठ हज़ार छः सौ चौवालीस, एक लाख साठ हज़ार छः सौ चौवालीस छात्रों ने फॉर्म को फिलअप किया है। बहुत ऐसे छात्र हैं जो कि वन टू फाइव के लिए भी आवेदन किए हैं और सिक्स टू एट के लिए भी आवेदन किए हैं। इसलिए कंपटीशन जब वन टू फाइव का होगा तो वन टू फाइव में भी शामिल होंगे और सिक्स टू एट से जब कंपटीशन होगा तो सिक्स टू एट में भी शामिल होंगे, ध्यान रखिएगा। तो टोटल आपका फॉर्म जो गिरा है वन टू फाइव के लिए वह गिरा है एक लाख साठ हज़ार छः सौ चौवालीस। कितना, एक लाख साठ हज़ार छः सौ चौवालीस आपके फॉर्म गिरे हैं और अट्ठाईस हज़ार आपके क्या है कैंडिडेट सीटों की संख्या है। इसमें देखेंगे तो वही आपका पाँच दशमलव सात तीन, यानी कि आप कह सकते हैं कि छः गुना, यहाँ से कंपटीशन देखेंगे तो आपका कंपटीशन जो है वन टू फाइव के लिए छः गुना बन रहा है। अब कहेंगे कि छः गुना, देखिए छः गुना कंपटीशन आपका बहुत ज़्यादा नहीं है, इस बात को भी आपको ध्यान में रखना है कि छः गुना जो है ना यह बहुत आपका ज़्यादा नहीं है। लेकिन हाँ, कुछ जब सब्जेक्ट के अंदर जाएंगे जहाँ पे फाइट करेंगे जनरल कैट उसके अलावा ओबीसी वगैरह, तो वहाँ पे थोड़ी सी कंपटीशन आपकी बढ़ सकती है। बट यहाँ पे ओवरऑल सीटें की बात करें तो यह छः गुना है। इसमें भी महिला और पुरुष के लिए अलग अलग होगा, आप एक चीज़ें देख रहे हैं, इसमें भी महिला शामिल है, पुरुष भी शामिल है। अब एक लाख साठ हज़ार जो अभ्यर्थियों की संख्या है, हमने कहा था कि पूरा पूरा मानेंगे, एक लाख साठ हज़ार हम मान लेते हैं, और आपका सीट कितना है अट्ठाईस हज़ार। अब एक लाख साठ हज़ार है, इसमें से संख्या क्या कम हो सकती है? तो जी हाँ, बिल्कुल कम हो सकती है। एक लाख साठ हज़ार में बाहरी के स्टूडेंट भी बहुत ज़्यादा है। जो अदर स्टेट की बात करते हैं तो अदर स्टूडेंट के छात्र भी काफ़ी संख्या में हैं, वहाँ पे पुरुष भी हैं और महिलाएं भी हैं। तो अभी आपने देखा है कि जो BPSC TRE 1 और TRE 2 के अंदर जो बहाल शिक्षक हुए हैं बाहर अदर स्टेट को, उनको सीटेट में नब्बे नंबर से कम आने पर उनको जो है नौकरी से बाहर किया जा रहा है, यानी कि कम से कम उनको नब्बे नंबर चाहिए यहाँ पे फॉर्म भरने के लिए बिहार में। लेकिन हुआ क्या, TRE 1 के अंदर अदर स्टेट वाले नब्बे से कम नंबर पे आ जाए, महिलाएं हैं जो बिरासी से नब्बे के बीच में थी वे आ गई, फिर पुरुष भी है, बहुत सारे पुरुष भी आ गए। TRE 1 के अंदर वही हुआ, TRE 2 के अंदर वही हुआ। और यह देख के यूपी वाले या फिर अदर स्टेट की बात करें, जितने भी स्टेट हैं बिहार के बाहर, वे लोग भी आवेदन करने लग गए, क्योंकि और ख़ास करके यूपी वाले भी करने लगे कि भाई हम लोग का कुछ कैंडिडेट बता दिए कि मेरा तो बिरासी नंबर पे ही हो गया सिलेक्शन, मेरा तो तिरासी पे ही हो गया। तो आप बहुत सारे कमेंट उस समय भी देखे होंगे कि बहुत सारे छात्र छात्राओं ने क्या किया है वहाँ पे, मतलब फॉर्म को फिलअप कर दिया है। अब मामला आ गया यहाँ पे हाई कोर्ट का फैसला आ गया, पटना हाई कोर्ट का, कि भाई नब्बे से नंबर कम नंबर वालों को रखना ही नहीं है। अब मामला यहाँ पे फंस गया। तो आपके अकॉर्डिंग हम अगर बात करें तो एक लाख साठ हज़ार छः सौ चौवालीस में से कितनी संख्या होगी जो कि अदर स्टेट वालों की होगी। देखिए संख्या अधिक हो सकती है, लेकिन हम मिनिमम मानते हैं दस परसेंट। दस परसेंट आपकी संख्या हो सकती है, इसमें दस परसेंट हो सकती है कि नहीं हो सकती है। हम दस परसेंट नहीं लेंगे, हम छः सात परसेंट ही लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन दस परसेंट मिनिमम आपकी संख्या यहाँ पे हो सकती है अदर स्टेट वाला का, जो कि सीटेट पे छटेगा। आप लोग भी इस बात से एग्री करते हैं कि नहीं करते हैं, आप लोग कमेंट करके बताइएगा। और एक क्या है कि अब एग्जाम नहीं देंगे, क्योंकि उनको पता है कि हाई कोर्ट का फैसला आ चुका है और, अ, T R one two I T I two से बाहर किया जा रहा है, तो फिर उतने खर्च करके हमें नहीं लगता है कि एग्जाम देने आएंगे, ठीक है, अदर स्टेट से, क्योंकि उनको बाद में कोई फ़ायदा भी नहीं होने वाला है। इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। तो दस परसेंट अगर संख्या यहाँ से आपकी कम होती है तो सोलह हज़ार कम होती है। हम सोलह हज़ार ना मान के हम पंद्रह हज़ार ही कम करते हैं। अगर पंद्रह हज़ार कम करते हैं तो मान लीजिए एक लाख साठ हज़ार में से अगर पंद्रह हज़ार हम भी कम करते हैं तो एक लाख पैंतालीस हज़ार अप्रॉक्स मानते हैं, लगभग एक लाख पैंतालीस हज़ार मान ली संख्या, ठीक है। हमने कहा दस परसेंट लेकिन माइनस कम ही किया, दस परसेंट करते तो सोलह हज़ार घटाते तो एक लाख चौवालीस हज़ार पे आंकड़ा आता, लेकिन हमने यहाँ पे क्या किया, एक लाख पैंतालीस हज़ार मान लिया आंकड़ा।
अभी कहानी यहाँ पे ख़त्म नहीं होती है। आपने देखा होगा कि जो BPSC TRE 1 में बहाल हुए थे शिक्षक, टीआरई 2 के अंदर शिक्षक बहाल हुए थे और उसके बाद सक्षमता परीक्षा हो रही है, जो नियोजित शिक्षक थे पहले से, तो नियोजित शिक्षक भी कुछ ना कुछ फॉर्म यहाँ पे डाल दिए थे। टीआरई 3 के अंदर कुछ ना कुछ फॉर्म वे लोग भी डाल डाल दिए थे जो नियोजित टीचर थे, उनकी भी संख्या 10% से कम नहीं होगी, आप सभी भी जानते होंगे उनकी संख्या क्या होगी, 10% से कम नहीं होगी, अधिक होगी। बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी हैं जो कि टीआरई 1 के अंदर क्या हुआ था, उनको मनपसंद जिला नहीं मिला था। जो बीपीएससी बहाल शिक्षक है टीआरई 1 में उनका हो गया था लेकिन मनपसंद जिला नहीं हुआ था, इसलिए टीआरई 2 के अंदर डाले। फिर टीआरई 2 के अंदर उनको मनपसंद नहीं मिला क्योंकि टीआरई 2 के अंदर 1 टू 5 की बहाली बहुत कम हुई थी, एक हज़ार सीटों पे हुई थी, तो वहाँ पे भी उनको मतलब सही जिला नहीं मिल पाया होगा, उसमें सिलेक्शन भी बहुत कम का हुआ। तो टीआरई 3 के अंदर जो पहले से जो बहाल शिक्षक है, हम नियोजित की बात छोड़ते हैं, उसके बाद नियोजित नियोजित तो शिक्षक हैं ही, वे भी यहाँ पे आए हैं, फॉर्म फिलअप किए हैं। तो जो नियोजित शिक्षक है यहाँ पे फॉर्म फिलअप किए हैं कुछ ना कुछ, तो 10% उसकी संख्या मान लेते हैं। उसके बाद सक्षमता परीक्षा जब लिया गया तो वहाँ पे सारे लगभग लगभग सारे नियोजित शिक्षकों को पास किया गया, सभी पास हो गए। तो जाहिर सी बताइए जब वहाँ पे खुद पास हो रहे हैं तो फिर इसमें क्यों बढ़ेंगे। यहाँ पे बीपीएससी के अंदर आने के कारण उनका एक्सपीरियंस भी खत्म हो रहा है और उनको पैसा भी कम मिल रहा है। तो इसलिए ये चीज़ें फर्स्ट और सेकंड टीआरई के अंदर जो नियोजित शिक्षक है उनको समझ नहीं आया और इस वजह से उन्होंने फॉर्म फिलअप किया। लेकिन जब जॉब हुआ तो उनका एक्सपीरियंस भी यहाँ पे ख़त्म हुआ और साथ ही साथ पेमेंट भी ख़त्म हुआ। तो इसलिए अब वे लोग सक्षमता के साथ ही जाना चाहते हैं और सक्षमता की परीक्षा भी आपकी इसी महीने होने वाली है, एक तो हो चुका है, दूसरा होने वाला है। तो फिर ये लोग इस एग्जाम में नहीं बैठेंगे, ठीक है, ये रीजन हो सकता है और होगा ही। तो 10% भी अगर मानेंगे, हम मिनिमम मानते हैं, मैक्सिमम अधिक हो सकता है, तो 10% यहाँ से भी मानेंगे तो सोलह हज़ार आंकड़ा आता है, पंद्रह हज़ार माइनस कर लीजिए तो यह संख्या कितनी आती है, एक लाख तीस हज़ार संख्या आ जाती है मान लीजिए अप्रॉक्स में, ये सवा लाख भी आ सकता है, लेकिन हमने अप्रॉक्स लिया है, अधिक से अधिक लिया है। तो एक लाख तीस हज़ार आपकी यहाँ पे टोटल फॉर्म फिलअप की बात करते हैं तो एक लाख तीस हज़ार हो गया। इसमें सीटों की संख्या आपकी कितनी होगी, अट्ठाईस हज़ार हो गई, ठीक है, अट्ठाईस हज़ार हुआ ना आपका सीटों की संख्या। तो आप देख लीजिए कि कितना गुना है, यह आपका कितना गुना हो रहा है। अगर हम इस पूरे कैलकुलेशन की बात करें, अगर आप इस कैलकुलेशन को करेंगे तो फिर संख्या आपकी बहुत कम आ जाएगी। आप देखेंगे कि यहाँ पे अगर पाँच गुना की बात करें तो एक लाख चालीस हज़ार आंकड़ा होना चाहिए था, या साढ़े चार गुना के आसपास आ जाएगा या चार गुना तक आ जाएगा आपका। अगर मान लीजिए कि चार में से एक कैंडिडेट को भी अगर सिलेक्शन लेना है तो हो सकता है, आपको भी पता है कि इसमें सप्लीमेंट्री रिजल्ट नहीं आएगा, आपको भी पता है कि इसमें सप्लीमेंट्री रिजल्ट नहीं आएगा, फिर भी आपका जो कैंडिडेट है उसी के आधार पे, ऐसा नहीं कि भाई किसी का नहीं हुआ, दो जगह है, वन टू फाइव में जिसने फिल किया है, सिक्स टू एट में भी इसमें डबल वाले फिल किए होंगे। तो मान लीजिए कि जो डबल वाले फिल किए हैं अगर, तो दोनों सीटें खाएंगे, आपको भी पता है कि सीटें खाएंगे क्योंकि इसमें भी सप्लीमेंट्री की बातें नहीं की गई है रिजल्ट की। तो फिर जिनका सिक्स टू एट में हो जाता है वो सीटें खाली रह जाएगी, लेकिन आपका सिलेक्शन उसमें नहीं हो सकता है क्योंकि वहाँ पे वैसा नहीं है कि आपका रिजल्ट फिर से निकाला जाएगा। सप्लीमेंट्री रिजल्ट की बात करते हैं, फिर भी यह चार गुना और पाँच गुना आपका कंपटीशन, बहुत ज़्यादा कंपटीशन आपके सामने नहीं होने वाला है। तो वन टू फाइव के लिए वाकई कह रहे हैं कि बहुत अच्छी बात है। और वन लाख थर्टी थाउजेंड में अगर बात करें, एक लाख तीस हज़ार की बात करें संख्या में, तो इसमें भी देखेंगे तो बाहरी कैंडिडेट भी होंगे, उस उनके लिए भी आप देखेंगे तो ट्वेंटी फाइव परसेंट आरक्षण है। आरक्षण की बात करते हैं, उनके लिए जो जनरल सीटें हैं ट्वेंटी फाइव परसेंट पे वो फाइट कर सकते हैं, बाकी सेवेंटी फाइव परसेंट सीटें जो है वह वह रिजर्व है, यानी कि बिहार के स्टूडेंट के लिए ही है। तो कहीं ना कहीं आपको इसमें ट्विस्ट देखने को मिलेगा। तो अगर अच्छे से तैयारी करते हैं तो आप अधिक से अधिक पाँच गुना भी मान के चलिए कंपटीशन पे, तो बहुत ज़्यादा कंपटीशन नहीं है, थोड़ा सा तैयारी करते रहिए। वहीं सिक्स टू एट की बात करते हैं तो इसमें आप देखेंगे तो टोटल सीटों की संख्या कितनी है, उन्नीस हज़ार संतावन आपकी टोटल सीटों की संख्या है। इसके लिए आवेदन कितने आए हैं, इसके लिए आवेदन जो आया है वो आपका दो लाख तेरह हज़ार आया है, यानी कि कहीं ना कहीं उन्नीस हज़ार जो आपका सीट है इसके लिए आपका कितना आया है, आपका दो लाख तेरह हज़ार आया है। ठीक है, यानी कि हम कह सकते हैं यहाँ पे संख्या इसकी काफ़ी है। अगर हम इसकी संख्या की बात करें तो यहाँ पे आपका दस गुना से भी अधिक संख्या है, क्या आपका ग्यारह गुना के आसपास आपकी संख्या यहाँ पे, तो सिक्स टू एट में आपका काफ़ी कंपटीशन होने वाला है, इस बात का ध्यान रखिएगा। वहीं नाइन टेंथ की बात करते हैं, इसके लिए सीटों की संख्या की बात करें तो सत्रह हज़ार अठारह सीटें हैं, यानी कि अप्रॉक्स मानते हैं सत्रह हज़ार सीटें हैं। इसके लिए जो आवेदन आए हैं आपके कितने हैं, एक लाख चौवालीस हज़ार आए हैं, और सीटें कितने आपका सत्रह हज़ार के लगभग है, ठीक है, सत्रह हज़ार है। अब देख लीजिए कि कितना गुना है, ठीक है ना, यानी कि साढ़े आठ गुना के आसपास है आपका, या आठ गुना प्लस है। यहाँ पे भी देखिएगा तो आठ में से एक कैंडिडेट का सिलेक्शन आपको नाइन टेंथ के अंदर देखने को मिलेगा। ठीक है, आगे देखिए, वहीं बात करें इलेवन ट्वेल्थ की, तो इलेवन ट्वेल्थ के लिए बाईस हज़ार तीन सौ तिहत्तर सीटें हैं, और इसके लिए जो आवेदन आए हैं वह कितना है, इकसठ हज़ार नौ सौ छियासी है। तो इसमें आप देखेंगे तो बाईस गुना चौवालीस, यानी कि ढाई गुना है यहाँ पे संख्या, ढाई गुना से थोड़ा सा ज़्यादा होगा, यानी कि तीन कैंडिडेट में से भी तीन से कम ही होगा आपका, उसमें से एक का सिलेक्शन होगा, ढाई ढाई गुना मान सकते हैं यहाँ पे। कुछ देखिए कैंडिडेट होंगे जो एग्जाम नहीं देंगे, क्योंकि हर एग्जाम में होता है हंड्रेड परसेंट स्टूडेंट एग्जाम नहीं देते हैं, दस परसेंट उनका मिस होता है। हमने जो आपको कैलकुलेशन जो बताया था एक लाख तीस हज़ार आपका यहाँ पे, यहाँ, यहाँ पे निकालने के बाद इसमें कुछ वैसे भी होंगे कि भाई ये जो एग्जाम नहीं देंगे, जो अदर स्टेट से होंगे, काफ़ी दूर से होंगे, ठीक है। तो यह आंकड़ा कहीं ना कहीं बहुत अच्छी आंकड़ा है और इसे आप मान के ही आप अपनी तैयारी करते रहिए। अगर इसमें भी कुछ आपको डाउट लगता है तो बेहिचक आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, ठीक है। और भी कई रास्ते हैं जहां से कैंडिडेट छट सकते हैं, तो उसकी चर्चा तो खैर हम लोग बाद में करेंगे, एग्जाम के बाद में करेंगे। अभी जो चीज़ें थी आपके सामने लाना, और यह लाने का मतलब यह है कि आपको मोटिवेट करना, ठीक है। डाटा दिखा के आपको क्या करना, मोटिवेट करना कि भाई कंपटीशन इतने कम लोगों में है तो भाई हमारा भी सिलेक्शन हो सकता है अगर हम अच्छी तैयारी करते हैं तो, ठीक है। इस पर्पज़ से हम इसको लेके आए हैं, तो आपके लिए अच्छा मौका है। अगर वन टू फाइव के लिए आवेदन किए हैं या इलेवन ट्वेल्व के लिए भी किए हैं, सिक्स टू एट में भी जा सकते हैं। ऐसा नहीं कि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। देखिए, दिखने में होता है, लेकिन वहाँ पे वैसे भी कैंडिडेट होते हैं जो फॉर्म फिलअप करते हैं जो कि कंपटीशन में नहीं रहते हैं। फिफ्टी परसेंट ऐसे ऐसे अधिक स्टूडेंट होंगे कि जो कंपटीशन लाइक नहीं होंगे उसमें, ऐसा भी देखने को आपको मिलता है। फिफ्टी परसेंट ही होते हैं, उसमें भी कुछ परसेंटेज होता है जो काफ़ी मतलब उनका कंपटीशन हाई लेवल थोड़ा ज़्यादा होता है, ठीक है, उसमें से कुछ का कम होता है, तो वैसे संख्या आपको देखने को मिल सकती है। तो उम्मीद करते हैं कि पूरी डाटा आपको समझ में आ गई होगी। अगर डाटा समझ में आ गई हो-, होगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अपडेट के साथ।